नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। सोनिया गांधी लगता है पूरी तरह से एक्शन में आ गई है। वो चुन चुन कर जो राहुल गांधी के चहेते थे, जिन्हें जिम्मेदारी 2019 में दी गई थी राहुल गांधी के द्वारा, उनको चुन चुन कर जो है अब पार्टी से बाहर कर रही है। कांग्रेस पार्टी में घमासान मचा हुआ है। क्यों मचा हुआ है? क्योंकि जब राहुल गांधी अध्यक्ष बने थे तो सोनिया गांधी के नज़दीक जो लोग, जिनको ये लोग ओल्ड गार्ड्स कहते हैं, उसको उन्होंने दरकिनार कर दिया था। जो डिसीजन मेकिंग के प्रोसेस से ही सोनिया गांधी के सारे करीबी नेताओं को जो है राहुल गांधी ने बिल्कुल आइसोलेट कर दिया था। 2019 के चुनाव में उन लोगों का कोई रोल ही नहीं रहा, ऐसी स्थिति बन गई थी। और राहुल गांधी ने 2019 का जो पूरा चुनाव है वो नए लोगों के साथ अपने चहेते ये इंटरव्यू क्या करते थे, लोगों को चुना करते थे और एक उन्होंने टीम बनाई थी। और ये टीम पे राहुल गांधी को इतना भरोसा था कि उन्हें लगता था कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की जो है ये पार्टी बन जाएगी और कई सालों तक जो है वो कांग्रेस पार्टी बिल्कुल अजय बन जाएगी। लेकिन अब जब 370 का गुफफ हुआ है, जब राहुल गांधी जो है बिल्कुल वाहियात बातें करने लग गए, ऐसी ऐसी ऐसे बयान ऐसे ऐसे बयान देने लग गए जिसमें ऐसा लगने लगा कि राहुल गांधी खुद तो डूबेंगे ही, कांग्रेस पार्टी को भी बिल्कुल जो है ले डूबेंगे। तो अभी जहां जहां चुनाव होने वाले हैं वहां के लीडर्स जो है वो बिल्कुल विफर पड़े और उन्होंने सोनिया गांधी के पास जाकर के शिकायत की। ये ओल्ड गार्ड जो है बिल्कुल एक्शन में आए और इन लोगों ने अब ये फैसला किया है कि एक एक करके ये सारे लोग जो राहुल गांधी के आसपास घूमते हैं और सोनिया गांधी के मुताबिक राहुल गांधी को जो है मिसगाइड करते हैं, वैसे लोगों को बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। पहला नाम है Divya Spandana का। ये एक फिल्म एक्ट्रेस थी, पता नहीं राहुल गांधी ने कहां से इन्हें ढूंढा और अचानक से उसे सोशल मीडिया के पूरे कांग्रेस पार्टी का पूरा नेशनल हेड जो है उन्होंने बना दिया। इनका कंट्रीब्यूशन क्या रहा? इनका कंट्रीब्यूशन ये रहा कि राहुल गांधी के लिए ट्वीट्स लिखा करती हैं। चूंकि राहुल गांधी अपने से वो ट्वीट नहीं लिख सकते हैं, टाइप नहीं कर सकते हैं, इसलिए ये काम जो है Divya Spandana करती थी। और उनका जो सबसे बड़ा जो इसको कह सकते हैं कि जो कर्तव्य उन्होंने दिखाया, उन्होंने ये दिखाया कि इस कदर की वाहियात और घटिया दर्जे के जो ट्वीट्स इन्होंने लिखे, उससे उन्होंने राहुल गांधी की इमेज बनाने के बजाय राहुल गांधी को एक सड़क छाप गली मोहल्ले का जो लीडर होता है उसमें इन्होंने राहुल गांधी को तब्दील कर दिया।
लेकिन राहुल गांधी की चहेती थी, लोग आपस में प्राइवेटली तो बोलते थे, लेकिन चूंकि वो बहुत ज़्यादा चहेती थी तो कोई आदमी Divya Spandana से सवाल नहीं कर सकता था। एक तरफ Divya Spandana जो है एक से बढ़कर एक घटिया ट्वीट्स देती चली गई और राहुल गांधी की इमेज जो है मिट्टी में मिलती चली गई। Divya Spandana को इस बात का इल्म नहीं था कि वो जिस व्यक्ति के लिए ट्वीट कर रही हैं वो एक गौरवमयी पार्टी के अध्यक्ष के बारे में जो है कि तरफ से वो लिख रही हैं। शायद उनको ये एहसास होता तो शायद उन्हें जो है आज बाहर का रास्ता नहीं देखना पड़ता। तो Divya Spandana जो गई, उन्हें सोनिया गांधी ने जो है बाहर निकल का रास्ता दिखा दिया है। दूसरा नंबर जो है वो Praveen Chakarborty साहब का है। ये बड़े मज़ेदार व्यक्ति हैं। ये बेसिकली एक डाटा एनालिटिक्स थे, बैंकर रहे हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ रहे हैं, लेकिन ये इन्होंने राहुल गांधी के दिमाग पे एक ऐसा जादू कर दिया कि राहुल गांधी को लगा कि यही आदमी है जो उन्हें प्रधानमंत्री बना सकता है, और सारी शक्तियां जो है उन्हें जो है Praveen Chakarborty को दे दी। Praveen Chakarborty ने कैसे राहुल गांधी को बेवकूफ़ बनाया, उसकी भी एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है। Praveen Chakarborty ने एक डाटा एनालिटिक्स सेंटर जो है इन्होंने बनाया कांग्रेस पार्टी के लिए, और इसी बीच Praveen Chakarborty ने कहा कि वो एक शक्ति ऐप बनाएंगे। वो इसलिए क्योंकि उन्हें राहुल गांधी को समझाया गया कि कांग्रेस पार्टी जो है वो बिल्कुल फ्रॉड लोगों की पार्टी है। ये जो स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल के जो लीडर्स होते हैं वो बहुत बीच में गड़बड़ियां करते हैं और कामचोर किस्म के लोग होते हैं। इसलिए ये सबसे अच्छा तरीका है कि कांग्रेस प्रेसिडेंट सीधे कार्यकर्ता से जो है रास्ता रखे, कार्यकर्ताओं की बात सुने। आपको याद होगा कि ये वो दौर है जब राहुल गांधी जहां निकलते थे तो वो कार्यकर्ताओं से डायरेक्ट होने की बात करते थे, और ये सब चीज जो था वो ये शक्ति ऐप, और वो शक्ति ऐप क्या था कि जितने कार्यकर्ता हैं वो अपने आप को रजिस्टर करेंगे अपना वोटर आई कार्ड और पहचान पत्र के साथ और फ़ोन नंबर के साथ वो उसमें रजिस्टर करना होता था और उनका सारा डाटा आ जाता था। और ये डाटा एनालिटिक्स सेंटर में जो है वो किस जाति का है, किस रीजन का है, कहाँ पढ़ा हुआ है, क्या है नहीं है, वो सारी चीज़ों को लेकर के उनसे आइडिया लेना, और ये ये एक जो एक बिल्कुल मार्केटिंग की तरह जो होता है। तो कांग्रेस पार्टी तो कांग्रेस पार्टी है। अब ज़रा इस तस्वीर को देखिए, ये वहाँ दफ्तर में लगा हुआ था और जिस तरह से टैक्सी में मीटर जो घूमता रहता है उसी तरीके से Praveen Chakarborty ने भी एक मशीन लगा रखा था और राहुल गांधी जी आते थे और उसे देखते थे कि भाई इतने सारे कार्यकर्ता जो है बन रहे हैं।
और राहुल गांधी भी खुश, उनको लगता था कि बिल्कुल जो है पूरा देश जो है कांग्रेस की तरफ जो है वो आकर्षित होता चला आ रहा है और वो चुनाव जीतने वाले हैं। लेकिन ये सब क्या थे नंबर्स? ये फेक नंबर्स थे। ये डाटा कहाँ जाता था ये किसी को पता नहीं। चुनाव के बाद भी किसी को पता नहीं चला, क्योंकि Praveen Chakarborty साहब पूरा डाटा लेकर के गायब हो गए। और इन्हीं फर्जी दावों के आधार पे राहुल गांधी ने एक ऐसा काम किया जो बिल्कुल एक इसको कह सकते हैं कि एक कॉमेडी ही है। रीजन, राहुल गांधी ने सचमुच ये विश्वास कर लिया कि कांग्रेस पार्टी जीत रही है और वो प्रधानमंत्री बनने वाले हैं, और इसकी तैयारी भी उन्होंने शुरू कर दी थी। डीएमके से, शरद पवार से, आरजेडी से, समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव से, इन सब से इन्होंने बात भी कर ली थी कि हम सरकार बनाने वाले हैं, और इन्होंने कैबिनेट की रूपरेखा भी बना ली थी। यही खबर आज कई टेलीविजन चैनल्स में चल रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी ने यह आरोप लगाया है कि Praveen Chakarborty ने राहुल गांधी को मिसगाइड किया। Sonia Gandhi ने Praveen Chakarborty को अब बाहर का रास्ता दिखा दिया है। लेकिन ये जो पूरी कहानी है कि किस तरीके से Praveen Chakarborty ने राहुल गांधी को बेवकूफ़ बनाया, ये अपने आप में एक मिसाल है कि किस तरह से एक नेशनल लेवल का लीडर, जिस पार्टी के अंदर में कम से कम 20 एक्स चीफ मिनिस्टर हों, ऐसे ऐसे लोग हैं जिनके पास राजनीति का जो एक्सपीरियंस जो है 40-40 साल, 50-50 साल का जो है उनके पास राजनीति का एक्सपीरियंस है, ऐसे लोगों के रहते हुए राहुल गांधी को एक मार्केटिंग करने वाला, एक डाटा एनालिटिक्स, एक बैंकर बेवकूफ़ बना जाता है, तो लोग तो यही कहेंगे कि अच्छा हुआ ये व्यक्ति देश का प्रधानमंत्री नहीं बना, वरना इसे तो कोई भी बेवकूफ़ बना करके चल जाए और देश को जो है वो गर्त में डाल दे।